गोपालगंज में तिहरे हत्याकांड में आरोपी विधायक अमरेंद्र पांडे की गिरफ्तारी की मांग को लेकर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने बिहार विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार चौधरी से मुलाकात की। नेता प्रतिपक्ष के साथ तेज प्रताप यादव और जगदानंद सिंह ने भी जाकर बिहार विधानसभा के अध्यक्ष से मुलाकात की है और उन्हें ज्ञापन सौंपा है। इस दौरान तेजस्वी यादव ने विधानसभा के विशेष सत्र बुलाने की मांग की है। शुक्रवार को पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी भी पूरे फॉर्म में नजर आईं। तेजस्वी यादव के साथ राबड़ी देवी भी गोपालगंज मार्च के लिए निकली थी। बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी बहुत दिनों के बाद पार्टी का नेतृत्व करते हुए नजर आए। गोपालगंज जाने से रोकने पर राबड़ी देवी ने कहा कि बिहार में गुंडों को लॉकडाउन में अपराध करने की छूट है, लेकिन विपक्ष को जनता की आवाज उठाने की छूट नहीं है। राबड़ी देवी ने कहा कि जो गुंडा कहते हैं वो बिहार के cm nitish kumar वही करते हैं। सरकार पंद्रह साल से बिहार में मर्डर और रेप हो रहा है, लेकिन इस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। पटना में हम के राष्ट्रीय अध्यक्ष और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने तेजस्वी यादव पर जमकर हमला बोला है। इस दौरान जीतन राम मांझी ने गोपालगंज हत्याकांड को लेकर तेजस्वी के स्टैंड को पॉलिटिकल ड्रामा बताया है। उन्होंने कहा कि तेजस्वी यादव को महागठबंधन के साथ बातचीत करनी चाहिए थी। अगर मुझसे बातचीत करते तो मैं बताता कि बिहार में कई जगहों पर हत्याएं हुई हैं और सबको लेकर राज्यपाल से मिलते और आगे की रणनीति बनाते। राष्ट्रीय राजमार्ग पर चकिया थाना क्षेत्र के ओझा टोला के निकट गुरुवार की रात्रि सड़क दुर्घटना में दो प्रवासी बाइक सवार की मौके पर ही मौत हो गई। मृतक दरभंगा जिले के कुशेश्वर स्थान थाना क्षेत्र अंतर्गत कोहिया के रहने वाले थे। जानकारी के अनुसार दोनों चचेरे भाई थे और वे बाइक से दिल्ली से घर जा रहे थे। बताया जा रहा है कि दोनों भाई नई दिल्ली से 27 मई को चले थे। प्रवासी कामगारों को गुजरात से बिहार ला रही एक ट्रेन में सवार एक महिला की मुजफ्फरपुर रेलवे स्टेशन पर मौत हो गई थी, जिसका पटना हाई कोर्ट ने गुरुवार को स्वतः संज्ञान लिया है। इससे पहले एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें एक मृत महिला और उसके मासूम बच्चे को देखा गया था। अदालत ने इस मामले की अगली सुनवाई तीन जून को तारीख तय की है। मुख्य न्यायाधीश संजय करोल और न्यायमूर्ति संजय कुमार की पीठ ने समाचार पत्र की इस खबर का संज्ञान लिया है, जो एक पत्र के माध्यम से उन तक पहुंची थी। पश्चिमी विक्षोभ के कारण बिहार के तापमान में काफी उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है और पहले अम्फान बिहार में असर दिखा चुका है। वहीं पश्चिमी विक्षोभ के कारण कुछ इलाकों में बारिश तो कुछ में गर्मी का असर दिख रहा है। खासतौर पर बिहार के पूर्वी और उत्तर पूर्वी भाग में कोसी और सीमांचल के जिलों सहित आसपास के इलाकों में फिलहाल मौसमी हालात खराब ही रहेंगे। प्रदेश में कुछ इलाकों में शुक्रवार को बारिश के संभावना बताई जा रही है। वहीं पटना में मौसम विभाग के अनुसार बिहार में फिलहाल अगले दो दिनों तक कहीं लू चलने के आसार नहीं है। केवल दो से तीन डिग्री सेल्सियस तापमान में इजाफा हो सकता है। बिहार सरकार ने शिक्षकों को लेकर एक बड़ा आदेश दिया है। सरकार के इस आदेश के बाद शिक्षकों को बड़ी राहत मिली है। सरकार की ओर से शिक्षकों के ऊपर की गई कानूनी कार्रवाई को वापस लेने का आदेश दिया गया है। हड़ताल के दौरान शिक्षकों पर दायर प्राथमिकी अब वापस ली जाएगी। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव आर के महाजन की ओर से सभी जिलों के डीएम को पत्र जारी किया गया है, जिसमें शिक्षकों पर दायर प्राथमिकी वापस लेने का आदेश दिया गया है।
भागलपुर के टीएमबीयू में नामांकन, रजिस्ट्रेशन, परीक्षा फॉर्म और रिजल्ट का प्रकाशन अब एमआईएस के माध्यम से ऑनलाइन किया जाएगा। छात्रों को अब इस कार्य के लिए भागदौड़ करने की जरूरत नहीं होगी। यह अहम फैसला पीजी जंतु विज्ञान विभाग में हुई विधि समन्वय समिति की बैठक में लिया गया। बैठक की अध्यक्षता कमेटी के संयोजक और पीजी जूलॉजिकल विभाग के अध्यक्ष सह परीक्षा समन्वयक प्रोफेसर अशोक कुमार ठाकुर कर रहे थे। बिहार में अब तक कोरोना के संक्रमितों की संख्या बत्तीस सौ के पार हो चुकी है। शुक्रवार शाम छह बजे तक नब्बे नए कोरोना पॉजिटिव मरीज मिलने के बाद बिहार में कोरोना के कुल मरीजों की संख्या बढ़कर तीन हजार दो सौ पचहत्तर हो गई है। बिहार स्वास्थ्य विभाग से मिली जानकारी के अनुसार पिछले तीन सप्ताह में अधिकतर संक्रमित बाहर से लौटने वाले प्रवासी मजदूर हैं और इस वजह से संख्या एक हफ्ते में ही दुगनी से अधिक बढ़ गई है। राज्य में कोरोना महामारी से मरने वालों की संख्या अब सत्रह हो गई है। वहीं स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी आंकड़ों के अनुसार बिहार में कुल ठीक होने वाले मरीजों की संख्या एक हजार पचास हो गई है। देश में कोरोना के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। शुक्रवार शाम छह बजे तक स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार देश में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़कर एक लाख पैंसठ हजार सात सौ निन्यानवे हो गई है, जबकि कोरोना से मरने वालों का आंकड़ा बढ़कर चार हजार सात सौ छह हो गया है। वहीं इससे अब तक कुल इकहत्तर हजार एक सौ छह लोग पूरी तरीके से ठीक हो चुके हैं।